अजलो जो असलाम अलेकुम और फ्लोर प्लानिंग के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है इसां लोग इसही प्लान को स्वाइर में अगर प्लाणिंग का एक्सिस्पीण से आप देख सकती हो या फिर मैं यहां पर क्विक रिविव दे देता हूं इस प्लान का ठीक है तो सामने यहां पर हमने कारपोड दिया है उसके बात फोयर है और डाइनिंग उसके बात living room हमने फोयर से दीग है और फिर हमने bedroom के लिए लेड डायनिंग्रूम से इंट्रगी वे इस बेड्रूम को आमने अटाजवात प्रोड के अवर दैनिंग से किचन को आमने ओपन स्टोड के और डाइनिंग से सामने की तरफ प्रियर हॉल है ठीक है यहां पर हमने staircase provide किया है first floor जाने के लिए तो यह था हमरा ground floor और अभी हम बात करते हैं first floor गी तो first floor कुछ इस तरह से हमने बनाया यहां पर जैसे आप अंदर उपर आए तो यहां पर आपको 3.2 feet का एक passage मिल जाएगा और यह जो दीकर आपको यह railing हमने consider किया है इसको ठीक है तो ground floor में जो कारपोज था उसके ओपर हमने bedroom बनाया हुआ है यहां पर 11.9 into 10 feet का bedroom दिया है और सामने जो है 4.5 into 5 feet का window प्रोवाइड किया है और इस bedroom को हमने attach बाद यहां पर दिया हुआ है 8.6 into 7 feet का और balcony जो है यहां पर दिया उसके बाद इस passage से हमने सीधा hall प्रोवाइड किया है जैसे आप staircase से उपर आओगे आपको पहले hall ही मिलेगा क्योंकि यहां पर हमने ज्यादा कुछ door नहीं दिया तो open रहेगा मतलब 13.3 into 10 feet का hall मिलेगा और hall से आपको यहां पर सीधे इंटरी मिलेगी बेटरूम के लिए उसी तरह से step से ही हमने direct एक बेटरूम इंटरी प्रोवाइड की हुए है इस बेटरूम का size जो है 8.6 into 10 feet दिया हुआ है ठीक है इस बेटरूम को हमने यहां पर अटेजबात दिया है ground floor में भी इसी जगे पर इसक हमने यहां पर window प्रोवाइड की हुए सिर्फ एक window है so ground floor और first floor का plan के लिए आपको लगबग 22 से 25 lakh तक estimation cost आ जाएगा ठीक है तो आप ही हम बात करते हैं इसके elevation के बारे में तो elevation कुछ इस तरह से ground floor में आपने देखा था कि last video में आपने सिर्फ इतना elevation देखा था लेकिन हमने first floor में भी इसका elevation बना लिया है और इसका element कुछ इस तरह से दिया है हमने उसके बाद यहां पर balcony और necessary dimensions और आपको मिल जाएगे सिंपल सा elevation है मैं ज्यादा complicated नहीं कर रहा हूं और आपको समझने में आसानी हो जाएगे इसका पीडिया format मैं अपने website में दे रहा हूं link दिये गए link से आप डाउनलोड कर सकते हो यह कुछ इस तरह से एक working drawing भी आप बोल सकते हैं इसको यहां पर ground floor दिया हुआ इसका area और first floor इसका area और यहां पर elevation दिया हुआ है ठीक है I hope कि आपको वीडियो पसना आता है वीडियो चलेगे तो like और share कर दो और मैं मिलता आपको आगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए कर दो दो कर दो